तो मूवी के शुरू होते ही हमें एक टेक्स्ट देखने को मिलता है जिसका मतलब था कि वाइलेंस के जड़ इंसानियत के बिना विज्ञान है और ये कोट हमारे गांधी जी का था जो कि अपने नॉन वाइलेंस के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हैं फिर सीन में आगे एक आदमी स्ट्रेचर पर बंदा हुआ था और उसके चेस्ट पूरा खुला हुआ था फिर उस आदमी के खुले हुए घाव में खूप सारा नमक डाला जाता है जिससे की उसे बे तहाशा दर्द होता है और यहाँ पर कुछ पील्स की टेस्टिंग हो रही जिसके बार में इस सीन कट होकर दूसरे जगे शिफ्ट होता है जहाँ पर चाल लोग केंपिंग के लिए आए हुए थे जिनके नाम तर टाइलर यह निक की गर्फरेंड थी और काय जोकि टोनी की गर्फरेंड थी फिर शाम होने पर यह सभी लोग वापस अपने घर के ओड जा रहे थे लेकिन रास्ते में इन्हें गेस स्टेशन पर एक लेड़ी मिलती है जोकि यहाँ पर डिजल लेने आयोई थी और यह उनसे हेल्प मांगती है क्योंकि उसकी कार के डिजल खत्म हो गया है और उससे अपनी कार तक लिफ्ट चाहिए थी निक उस लेड़ी को में लेकर आती है तो खुद यह गेस मास्क लगाई हुई थी और सभी पर एक गेस रिलिस कर देती है जिससे कि यह चारो कार में भेयोश हो जाते हैं फिर जब इन्हें होश आता है तो यह एक चेर वह बेठे हुए थे और एक घर के अंदर थे जहाँ पर और भी कई सारे लो हो जाती है और यह सबी लोग उन्हें समझाते हैं कि यह सब भी इनी की तरह यहां पर फसे हुए हैं इनके नाम थे ग्रेग, सैम, तारा, जूलियन और लिसा यह सबी मिलकर निक और पोनी को एक वीडियो जिखाते हैं जिसमें की एक उरत यह कह रही थी कि सबी के सिर के केमिकल रिलीस करता है, जिससे यह डिवाइस नापता है, फिर आगे यह औरत यह कहती है कि अगर सबी को यहां से बाहर निकलना है, तो एक दूसरे को टॉर्चर करना होगा, सबी के टॉर्चर लेवल को डिवाइस के द्वारा परसेंटेज में नापा जाएगा, और उन्हे 100% का टारगेट अचीव करना था, और अगर यह सबी लोग 22 घंटे के अंदर अंदर एक दूसरे को टॉर्चर नहीं करते हैं, तो उस डिवाइस में एक केमिकल निकलेगा, जो कि उन्हें तुरंत मार देगा, जूलियन को इस वरत की बातें बिलकुल बक्वास लग रही थी और वो अपने सिर के पीछे से डिवाइस निकाल लेता है, और जैसे ही वो इस डिवाइस को निकालता है, तो जूलियन तूरंती मारा जाता है, जूलियन के मरने पर मिटर के परसेंटेज नहीं बढ़ते हैं, क्योंकि मरने के बाद ब्रेंड डेड हो जाता है, और वो कोई एक एक करके ग्रे को मारते हैं, लेकिन मीटर जादा आगे नहीं बढ़ता, और फिर ग्रेक को लेटा कर कई तरह से टोचर करते हैं, जीन में से तारा कुछ ज़्यादा ही वाइलेंट हो रही थी, वो कई बार ग्रेक के नाखुन निकालती है, और फिर उसके शरीर में पर सभी बहुत ज़्यादा नाराज होते हैं, और ये सभी आपस में डिसाइड करते हैं, कि उस मीटर में बच्चे हुए परसेंटेज को 6% में डिवाइड कर लेंगे, ताकि एक एक करके सभी को टॉर्चर किया जाए, और सभी बराबर इंजर्ड होकर यहां से बाहर निकल जिसके बाद में सभी नंबरिंग करते हैं, जिसमें पहला नंबर सेम का था, लेकिन सेम के साथ में जो होने वाला था, उससे सेम को ज़रा भी डर नहीं लग रहा था, सेम खुद जाकर टेबल पर बेट जाता है, और उसकी बाड़ी पर पहले से ही बहुत सारे निशान पुचते हैं, लेकिन सेम नहीं बताता, और फिर टोनी एक गर्म आयरन को सेम के पेट पर रखकर उसे जला देता है, जिसके कारण सेम को बहुत दर्द होता है, और उसका परसंटेज भी बढ़ने लगता है, लेकिन फिर भी वो 6% तक नहीं पोच पाता है, और 1% रह जाता ह जिसे पूरा करने के लिए एक प्लायर से सेम का नाखुन निकाल दिया जाता है, और सेम का परसंटेज कंप्लिट होता है, सेम के बाद अब बारिती निक की, नेकिन निक की गर्फरन टायलर उसे दर्द में नहीं देख सकती थी, और टायलर अपने पास छुपाई हुई एक चमडी भी निकाली जाती है, और उसके पेट में ड्रिल कर दिया जाता है, जो की तारा का एडिया था, लेकिन इतना टॉर्चर करने के बाद भी मिटर का परसंटेज नहीं बढ़ रहा था, और ये सब हो रहा था ड्रक के कारण, निक की बारी खतम हो चुकी थी और अगली बारी थी लिजा की, लेकिन वो जाना नहीं चाती थी, क्योंकि उससे बहुत ज़्यदा डर लग रहा था, और फिर सेम उसे पकड़ कर बाहर लाता है, और टेबल पलेटा कर उससे भी बहुत ज़्यदा टॉर्चर किया जाता है, लिजा के बाद अब बारी थी टाइलर की, और टैलर निक को ये बताती है, कि वो प्रेगनेंट है, और वो सभी को ये भी बताती है, कि उसने निक के मूँ में ड्रग डाल दी थी, जिसके कारण निक को दर्द मेहसूस नहीं हुआ, और उस मीटर का परसेंटेज आगे नहीं बढ़ा, टैलर के पास अभी भी मॉर्फि को पील देता है, फिर अब टॉर्चर करने की बारी थी टैलर की, लेकिन वो प्रेगनेंट थी, निक टैलर की जगे वापस से टॉर्चर होने के लिए जाना चाता था, लेकिन निक ने वो पील्स खाई हुई थी, और उसका असर अभी बे उसके शरीर में था, जिसके बाद म और टोनी तो उस गर्म पानी में अपना हाथ डाल देते हैं, लेकिन किया उस पानी में हाथ नहीं डालती और अपना हाथ पीछे खेश लेती है, टोनी पहले ही दर्द में था, क्योंकि उसका हाथ गर्म पानी से जल चुका था, कि तब ही वहाँ पर तारा आती है एक चाकू लेकर और वो उससे टोनी के गर्दन पर हमला कर देती है जिससे कि बाकी का गर्म पानी बीट टोनी के उपर आ जाता है और उसका शरीर आदा जल जाता है और इससे होता ये है कि टोर्चर का परसंटेज 50% तक बहुत जाता है तारा टोनी के उपर एक बार हमला कर चुकी थी औ लेकिन निक तारा को पंच मार कर अपने दोस्त टोनी को बचा लेता है और फिर सभी अब तारा को टॉचर करने के लिए उसे टेबल के उपर ला चुके थे अब यहाँ पर तारा की बारी थी वो टेबल के उपर बंदी हुई थी लेकिन अब उसे बहुत ज़्यादा डर लग जबकि पहले सबसे ज़्यादा टॉचर करने में तारा को ही मज़ा आ रहा था पर अब देखिए वो अपने आपको छोड़ने के लिए भीक मांग रही थी तारा अपने आपको छोड़ाने की पूरी कोशिश करती है और इस जड़ब में किया की गरदन पर चाकू लग जाता है और वो बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाती है किया को बचाना अब बहुत मुश्किल था और टोनी भी अब बहुत ज़्यादा ही गुस्से में ता वो तारा के पास आता है उसे टौचर करने के लिए और वो उसे बूरी तरेसा पीटता है hope तूड़ जाते हैं और फिर इसकीन को एक कड़र से निकाल देते हैं और वहाँ पर एक केमिकल डाला जाता है ताकि तारा को और ज्यादा दर्द हो तारा को बहुत ज्यादा भायनक टॉचर किया जा रहा था जिससे कि टॉचर का परसंटेज 60% तक हो जाता है लेकिन सभी को यहां से बाहर निकलने के किन जब टैलर को मारने की बारी आती है तो वो रुख जाता है और उसके हाथ में से उस रोड को निकले लेता है और फिर निक टॉनी की ही कॉलर बोन को तोड़ देता है जिससे की होता ये है कि टॉचर का परसंटेज 100% तक पहुच जाता है और वहाँ पर से भी को एक से अपने अपने डिवाइस को निकाली रहे थे और निक बाकी के घायल लोगों को लेने के लिए अंदर जाता है और जब अंदर पूछता है तो ये देखता है कि सेम सभी लोगों का मार चुका था और अब बच्चे थे तो निक टाइलर और ग्रे टाइलर यहाँ पर ग्रे के बीना वो यहां से नहीं निकल पाएगी और इसे पूरा करने के लिए वो पहले खुद की स्कीन को जला लेती है लेकिन फिर भी परसंटेज और उसे एक स्कूडराइवर से मार देता है क्योंकि सेम को सब कुछ पता था और वो इन सबी लोकों के साथ में मिला वा था सेम को मारने के बाद में निक अपनी गर्फ्रेंड टैलर के पास पहुचता है उसे बचाने के लिए लेकिन टैलर इतना ज़्यादा दर्द नहीं सह पाती और वो मर जाती है और फिर यहां से जिन्दा बचने वालों में निक अकेला ही था अब सीन शिफ्ट होकर एक रेस्टरेंट में आता है जहां पर निक बेटा हुआ था और वो पूरी तरह से ठीक था वो रेस्टरेंट के बाहर उसी लेडी को देखता है जो कि लोगों को फसा कर ले जाया करती थी जिसके बाद में निक उस लेडी का पीछा करता हुआ जाता है और उसे किड्नेप कर लेता है और ये मूवी यही पर एंड हो जाती है तो दोस्तों ये मूवी एक टॉचर गेम पर बनी हुई है जिसमें सभी के सीर के पीछे एक डिवाइस लगा दिये जाते हैं जो कि इनसान के पेन को नापते थे और उसके सिगनल को मोनिटर पर शो करते थे यहां पर सभी को एक दूसरे को टॉचर करना था और टॉचर लेवर को 100% तक पहुचाना था सभी एक दूसरे को टॉचर करके यहां से आज़त तो हो जाते हैं लेकिन सेम उस ग्रूप से मिला हुआ था वो सभी के साथ में विक्टिम बन कर रहता था और उन्हें बताता था कि आगे क्या क्या करना है सेम पहले भी ऐसा कर चुका था और ये बात इससे पता चलती है कि उसके शरीर पर पहले सही बहुत सारे निशान थे मूवी के एंड में एक सेम को मार कर बच जाता है और वो उस लेडी को पकड़ लेता है जिसकी वज़े से उसकी pregnant girlfriend और उसके दोस्तों की जाने गई I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करके बताए और अगर आप इस चैनल अपर नए हैं तो चैनल को सब्स्राइब कर लें क्योंकि और भी कैसारे वीडियो जल्दी आने वाले हैं